है कि वे विवेक से काम ले। हेलो गैस, विल्कम टू कहानिकार की कहानिया, जैसे हमने आपसे वादा किया था कि हम एक नया सीरीज लेके आ रहे हैं, तो आज इस सीरीज का पहला एप्रिसोड है, यह सीरीज थोड़ा सा हटके है, इन टरम्स अफ जो हम लोग करते आ रहे हैं, यानि पॉड्कास्ट जो पहुचाएंगे, दोस्तों, इनसान सुचता है कि वो सब कुछ जानता है, मगर ऐसी बहुत सी चीजे हैं, जो अभी तक पूरी तरह से जान नहीं पाया है, ऐसी बहुत सारी घटाय हैं, जो आपके साथ, मेरे साथ, कभी न कभी, कही न कहीं घटी है, जिनका ना आज तक कि अजीब सा ड़क, कुछ ऐसा ही महसूस किया, हिमालियन रीजन के आमन अहुजा ने, तो चलिए, आज हम शुरू करेंगे, आमन अहुजा की कहाने के साथ, लेकिन उससे पहले, लेट्स रोल दा इंट्रो, के वाहhष मखोडह हैं, मैं मैं अमन अहुजा, हे। मैं अमन हैं, हमालन रीजनमे रहता हूं। हिमालिया रेजन्स में रहने के वज़ा से मैंने ऐसी बहुत सारी चीजे एक्सपीरियंस की हैं जिनका असली विशलेशन मुझे आज तक नहीं मिला है यह कहानी आज से कुछ 12-13 साल कुरानी है मैं एक बार बत्री नाज से वापस आना आ था तो हिमालियन रेजन्स की जो रोट्स हैं वो काफी टेड़ी मेरी हैं जब मैं वापस आ रहा था तो मेरे सामने एक गाड़ी थी वो गारी बलेनों की थी मेर आगे आगे चलते हैं अचानक एक मूर के बाद मैंने देखा कि वो गाड़ी सामने नहीं थोड़े बाद मैंने देखा कि वो गाड़ी मेरे पीछे हैं मैंने सुचा यह क्या होगा वो सकता है शायद किसी काइट पर गानों से ओवरटेक कर दिया मगर फिर से दो मोर के बाद मैंने उसी गाड़ी को अपने सामने पाया मैं अभी तक समझ नहीं पाया था कि क्या हो रहा है थोड़े दूर चलने के बाद एक ऐसा मोड आया जिस मोड के बाद एक से तेड़ किलोमेटर का एक लंबा स्ट्रेच था सीधा रास्ता यह चीज हिमालेयन रीजन में बहुत कम होती है तो मैंने जब देखा कि एक से तेड़ किलोमेटर का स्ट्रेच रास्ता वो गाड़ी कहीं नहीं है मैं उस गाड़ी को इधर दर ठोन रहा हूं बगर वो गाड़ी कहीं नहीं है मैं गया आगे उस रोल पर अचानक से मैंने दिखा कि वो गाड़ी मेरी गाड़ी के पीछे से हौन मार रही है तो अगले दो टन की बाद फिर से वही गाड़ी मेरे गाड़ी के सामने थी मुझे लगा कि नहीं अब तो कुछ गरबर है अब तो इस गाड़ी को चेक करना पड़ेगा अब तो आगे कहीं भी अगाड़ी मुझे एख मिलेगी, तो मैं इस गाड़ी को रोकूँंगा ऑइस गाड़ी के त्राइवर से बात करींगे कि आखेरी वह ऐसे कर खर हो और कड canड डहा है धिर आगे जाते जाते अगे दो टरण के बार मैंने देखा कि वो गाड़ी फिर से मेरे पीछ है, मैंने जब इस बात देखा कि वो गाड़ी मेरे पीछ है, तो मैंने तुरत अपनी गाड़ी रोके, और मैं एक गम रास्ते में रिचो बीच खड़ा हुआ, और मैंने उसको रोका, कि एक पर पता तो करें कि ड्राइवर करके रही, जब मै कि वो गाड़ी के अंजर तो लुट है, एक ड्राइवर इसके साथ मैं बात कर रहा था, उसके बाजू वाले सीट में एक और बंदा पैठा हुआ था, थोड़ासा अंकॉंशिस था, तो दूसरे बंदे के साथ मैंने नहीं हुए, मैंने उसके साथ बात कोई गी नहीं हुए तो हम लोग आगे बढ़ें, उनने सच में नहीं किया, हम लोगो डिस्टा बीच में हम लोग एक ठागबे पर रुखे थे, हम लोग चार दोस्त हमारी काड़ी पर जा रहे हैं तो हम लोग एक ठाबे पर रुखे थे, तो वहाँ पे मेरे दोस्तों ने मेरे को कार किया, तु आखिए उनने और कर दो सेएकेल. मैं आखिए खूटिए यह दोनों को मारा छोट्ट भर Cuay् कि दोनों को बैसे आखिए हő जैसे मैंनले निक्ेमार कि दोनों को मारा जैसे भर खूट में भुआ कि मैं लोग को काछ़े मारा ह। उटा कि यह दोस्तों क correctionsते हैं यह शायरू ने कोई गलता भी हुई है तो मैं उनकों पैने उसे उसे पिर सखागी नहीं आई वहां पे दो बंदे थे एक बंदा जो गाड़ी ट्राइब कर रहा था एक बंदा उसके पाजू में लिए मेरे तीनों दोस्तों मुझे एक बाद खा ले उस गाड़ी एक ही बंदा था नहीं वहाल दो बंदे थे हैं इंटा आज हमें मेरे सारे दोस्तों मुझे यही नहीं कैते हैं जोरो दो compound ऐस सधी में लिटना कीम आज है मैं। तो ये थी अमन अहुजा की कहानी, देखा आपने, मैंने कहा था न, बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जिनका सही विश्लेशन इंसान के पास नहीं होता था, अमन के तीनों दोस्तों ने उस गाड़ी में एक ही बन्दे को देखा था, जहाँ पे अमन में उस गाड़ी में दू बंदों को देखा था, उम्मीद करता हूँ आपको इस टोरी अच्छी लगी होती है अगर आपको इस स्टोरी अच्छी लगी है तो आप मैं प्लीज लाइक कीजिए इस कंटेन्ट को शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो कि इस सीरीज के नई अपडेट्स अब इस चैनल पे आते रहें। तिल दिन स्टेए सिर्ए